हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम लोग वन डायमेंशनल एरे के बारे में पढ़ेंगे, जिसे कि हम सिंगल डायमेंशनल एरे भी कहते हैं। तो आज के इस लेक्चर में हम लोग देखेंगे कि किस तरीके से हम जावा में सिंगल डायमेंशनल एरे का यूज़ करते हैं और उसका प्रोग्राम को क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि हमारी सिंगल डायमेंशनल एरे होती क्या है। तो ऐसी एरे जिसमें कि आपका केवल एक सबस्क्रिप्ट होता है, उसे वन डायमेंशनल एरे या फिर सिंगल डायमेंशनल एरे हम लोग कहते हैं। और इसका यूज़ हम लीनियर फॉर्म में डेटा को स्टोर करने के लिए करते हैं। इट मीन्स ऐसी एरे जिसमें कि क्या हो, आपकी एक रो हो और आपके कॉलम कितने भी हो सकते हैं। एक लाइन में जिसमें डेटा को स्टोर किया जाता है वो हमारी कहलाती है आपकी सिंगल डायमेंशनल एरे। और आपकी जो एरे की इंडेक्सिंग होती है वो आपकी ज़ीरो से स्टार्ट होती है। तो यहाँ पर हमने एक डायग्राम बनाया है जिसमें आपका एक एरे बनाया है जिसमें आपकी रो कितनी है, एक है, जबकि कॉलम आपके यहाँ पे मैंने आपको तीन दे रखे हैं। तीनों कॉलम की मैंने इंडेक्सिंग कर रखी है ज़ीरो वन टू। तो ये क्या हो गई हमारी एरे की इंडेक्सिंग, ठीक है। ऊपर आपने देखा यहाँ पे लिखा हुआ है एरे एलिमेंट, तो यहाँ पे टेन ट्वेंटी थर्टी ये क्या है, हमारी एरे की वैल्यू है। तो यहाँ पर हम ये क्या कह सकते हैं, ये हमारे एरे के एलिमेंट्स हैं या फिर एरे के आइटम्स हैं। और यहाँ पर जो मैंने एरे क्रिएट की है उसको मैंने नाम दे दिया है ए, तो ये क्या हो गया हमारी एरे का नेम। तो इस तरीके से हमारा जो सिंगल डायमेंशनल एरे होता है उसका रिप्रेजेंटेशन होता है। इट मीन्स ये आप समझ सकते हो कि उसका ब्लॉक डायग्राम। तो अब हम देखते हैं कि किस तरीके से हम एक प्रोग्राम के माध्यम से सिंगल डायमेंशनल एरे का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक एग्जाम्पल प्रोग्राम दे रखा है, उसको हम समझते हैं। तो यहाँ पर सिंगल डायमेंशनल एरे में मैंने एक ऐसी एरे क्रिएट की है जिसमें जितने भी हमारे एरे के एलिमेंट्स हैं उनको वन बाई वन मैंने एरे में इंसर्ट किया है और उसको प्रिंट करा लिया है। तो उसके लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे एक क्लास क्रिएट की है। क्लास को क्रिएट करने के लिए हम क्लास कीवर्ड का यूज़ करते हैं, जिसका कि नाम दिया है मैंने वन डायमेंशनल, ठीक है। उसके बाद में हम अपनी क्लास के अंदर आएंगे और अपने पब्लिक जो मेथड है आपका उसको क्रिएट करेंगे, पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन और ब्रैकेट में स्ट्रिंग ए आर जी एस और आपका सबस्क्रिप्ट और ब्रैकेट क्लोज। अब हम मेन जो मेथड हमने क्रिएट किया है उसको जो ब्रैकेट है उसको ओपन करेंगे और अपनी एरे को क्या करेंगे, डिक्लेयर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने एक एरे बनाया है इंटीजर टाइप का, तो मैंने पहले डिफाइन किया है इंट सबस्क्रिप्ट, एरे का नाम दिया है a is equals to new. मैंने पहले आपको बताया था कि जब भी हम एरे को मेमोरी एलोकेट कराते हैं तो यहाँ पर हम न्यू ऑपरेटर का यूज़ करते हैं। उसके बाद में उसका डेटा टाइप इंट, सबस्क्रिप्ट में हमने यहाँ पे जो एरे क्रिएट की है उसका साइज डिफाइन कर दिया है थ्री। इट मीन्स जो हमारी एरे क्रिएट की गई है वो अपने अंदर थ्री वैल्यूज़ को कंटेन कर सकती है।
और सेमी कॉलम ठीक है? उसके बाद में मैंने यहाँ पे एक कमेंट दे दिया है। क्यों? क्योंकि ये लाइन जो है आपकी वो क्या कर रही है? एरे को डिक्लेयर कर रही है। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया डिक्लेरेशन ठीक है? उसके बाद में जब हम अगली लाइन में आ रहे हैं तो हमारी जो एरे है, उसमें हम क्या कर रहे हैं? वैल्यूज़ को इनिशियलाइज कर रहे हैं, ठीक है? तो यहाँ पे ए और आपका जो इंडेक्स है, पहले वाला, ठीक है? पहले कॉलम का ज़ीरो वो दे देंगे और वहाँ पर हमारी कौन सी वैल्यू स्टोर हो जाए? टेन, ठीक है? सेमी कॉलम दूसरा भी हम इसी तरीके से देंगे ए सबस्क्रिप्ट में आपका index one is equals to twenty. तो यहाँ पर हमारा जो सेकंड कॉलम होगा रो का, वहाँ पर जाके ट्वेंटी स्टोर हो जाएगा। उसके बाद में आपका ए सबस्क्रिप्ट में टू और is equals to thirty. तो ये जो है आपका थर्टी जो है वो रो के थर्ड वाले कॉलम में जाके स्टोर हो जाएगा। इस तरीके से हमने तीनों वैल्यूज़ क्या कर दी, अपनी एरे में इंसर्ट करा दी। उसके बाद में जो वैल्यूज़ हमने एरे में इंसर्ट किए हैं उनको हम प्रिंट कराएँगे। तो यहाँ पर मैंने एक लाइन दे दी है कमेंट के रूप में, प्रिंटिंग एरे, ठीक है। तो उसके बाद में हमारा एक स्टेटमेंट है जो क्या करेगा, एरे को प्रिंट कराने का काम करेंगे। तो system dot out dot print L N bracket में एक स्टेटमेंट दिया है, one dimensional array elements are, ठीक है। तो ये आपका प्रिंट होगा। उसके बाद में हमारे एरे के एलिमेंट्स को हमने प्रिंट कराया है। System dot out print L N A, A के जो ज़ीरो वाले इंडेक्स पे जो वैल्यू होगी उसको प्रिंट कर देगा ये वाली लाइन। दूसरी में system dot out print L N bracket में ए इंडेक्स वन वाली जो वैल्यू है आपकी ट्वेंटी वो प्रिंट हो जाएगी यहाँ पर। अगली लाइन में system dot out dot print L N bracket में ए सबस्क्रिप्ट में two, it means third column वाली जो वैल्यू है वो, ठीक है। यहाँ पे मेन मेथड क्लोज करेंगे और उसके बाद में क्लास को क्लोज कर देंगे, ठीक। तो इस तरीके से ये वन डायमेंशनल एरे का आपका क्या है, एक प्रोग्राम है जिसमें हमने वन बाई वन इंडेक्सिंग करके वैल्यूज़ को इंसर्ट कराया है और बाद में उनको वैल्यूज़ को प्रिंट करा लिया है। अब इसका आउटपुट देख लीजिए। तो आउटपुट जो है आपका वो आएगा यहाँ पे one dimensional array elements are, ठीक है। उसके बाद में आ जाएगा ट्वेंटी, सॉरी टेन, ट्वेंटी और थर्टी। तो ये आपका वन डायमेंशनल एरे का आउटपुट आएगा। इस तरीके से हम वन डायमेंशनल एरे को यूज़ करते हैं और उसके प्रोग्राम को क्रिएट करते हैं।